हेलो दोस्तों, मैं इंद्रेश यादव अपने YouTube channel Indresh Yadav official में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज डेट है हमारी एक मार्च, ठीक है, एक मार्च है और आज के जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे हम सबको देखेंगे, ठीक है। जितने भी हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे आज हम सबको देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं current affair plus strategy के। आज का पहला क्वेश्चन हमारा, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या थी? जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक है उसमें भारत की रैंक जो है 43 है, ठीक है, ठीक। और यह रैंक जो है बौद्धिक संपदा, जो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा है, यह कौन से संस्करण है? तो ये हमारा जो है दसवां संस्करण है। कौन सा है? दसवां है, ठीक है। इसमें कुल टोटल जो है पचपन देश, जो हमारे पचपन देश क्या करते हैं, इसके सदस्य हैं। इसमें भारत की रैंक जो है 43 है। इसमें टॉप टॉप पे कौन है? तो टॉप पे हमारा यूएसए है, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका है। और सबसे लास्ट पोजीशन किसकी है? तो लास्ट पोजीशन पे सबके से है वेनेजुएला। कौन है? वेनेजुएला, ठीक है। वेनेजुएला हमारा जो है सबसे लास्ट पोजीशन, ये हमारा दक्षिण अमेरिका का देश है वेनेजुएला, ठीक है। इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी जो है USA, USA chambers of commerce का एक ग्लोबल इनो इनोवेशन पॉलिसी सेंटर इसको क्या करता है, जारी करता है, ठीक। आप लोगों को समझ में आ गया होगा बौद्धिक संपदा में भारत का कौन सा स्थान है, तो तिरालीसवां, मोस्ट इंपॉर्टेंट तिरालीसवां, यूएसए टॉप पर है, अंतिम स्थान पर वेनेजुएला है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं जो है जो हमारे रिलेटेड हैं कुछ, क्या है रिलेटेड महत्वपूर्ण रैंक, सूचकांक और रैंक जो है, ठीक है। तो हाल ही में जो है हमारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 का है, तो इसमें भारत की रैंक कितनी थी? तो भारत की रैंक जो है एक सौ बयालीसवीं थी, एक सौ बयालीसवीं थी। इसमें जो टॉप किया था, टॉप किया था वो कौन किया था? नॉर्वे। नॉर्वे क्या किया था इसमें? टॉप किया था, ठीक है। नॉर्वे, सॉरी नॉर्वे ऐसे रहेगा, नॉर्वे क्या किया था? टॉप किया था। और लास्ट स्थान किसका था? इरिट्रिया का। इरिट्रिया का क्या था? लास्ट पोजीशन थी, ठीक है। तो आपको विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ बयालीसवें स्थान पे था, ठीक है। यानी हमारा जो चौथा स्तंभ है उसकी पोजीशन जो है 142 है, 142 है, सोच लीजिए। और वैश्विक लिंग अंतर सूचकांक ये भी 2021 में ही जारी हुआ था, इसमें भारत का जो रैंक था जो है एक सौ चालीसवां था, ठीक है। टॉप इसमें जो आइसलैंड किया था, अफगानिस्तान सबसे, अफगान जलेबी हमारा जो है वो सबसे लास्ट पोजीशन पे, बेचारा हर जगह लास्ट पर आता है अफगानिस्तान, ठीक है। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022, जो हमारा विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 है, इसमें भारत जो है एक सौ उनतालीसवें, हमारा देश जो है एक सौ उनतालीसवें नंबर पे क्या है, खुश है। और सबसे ज़्यादा खुश कौन है? तो हमारा जो है फिनलैंड। फिनलैंड क्या है, सबसे ज़्यादा खुश है, ठीक है। और सबसे कम खुश कौन है? सबसे कम खुश है हमारा अफगान जलेबी, ठीक है। अफगान जलेबी क्या है, सबसे कम खुशहाल है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा शांति, विश्व शांति सूचकांक, जो हमारा विश्व शांति सूचकांक है उसमें भारत की रैंक कितनी है? विश्व शांति सूचकांक में भारत 135वें स्थान पे है। इसमें टॉप कौन किया है? तो टॉप आइसलैंड किया है। कौन? आइसलैंड, ठीक है। टॉप कौन किया है? आइसलैंड किया है, ठीक। और जो सबसे लास्ट कौन है? तो इसमें भी कौन है? अफगान ही है। कौन है? अफगान, ठीक। अफगान हमारा क्या है? सबसे लास्ट है, ठीक। और इसमें विश्व शांति सूचकांक 2021 में भारत की रैंक 135 में। भारत की विशेषकर याद रखिएगा भूखमरी, हंगर इंडेक्स जिसको भूख, वैश्विक भूख सूचकांक जिसको बोलते हैं, वैश्विक भूख सूचकांक 2021 का जो है, 2021 में भारत की रैंक जो क्या थी? 101 थी। 101 हमारी क्या थी? हंगर इंडेक्स में जो है भारत की रैंक थी, ठीक है। वैश्विक युवा विकास सूचकांक में भारत की जो रैंक थी वो जो एक सौ बाईसवें स्थान पे था। कितने था? एक सौ बाईसवां स्थान था, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा हेनले पासपोर्ट, मतलब हेनले पासपोर्ट अभी 2022 का पहला क्वार्टर जारी हुआ है, ठीक है। क्वार्टर वन, इसमें चार क्वार्टर आते हैं, quarter one, quarter two, quarter three, quarter four जो। तो क्वार्टर वन में जो भारत की जो रैंक है इसमें वो 83 है। टॉप कौन किया है? जापान और सिंगापुर, इसमें दो राज्य हैं जो है सिंगापुर और जापान सबसे मजबूत पासपोर्ट में किस श्रेणी में आते हैं? सिंगापुर और जापान। सबसे लास्ट जो है हमारा अफगान जलेबी ही इसमें भी है। वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक में भारत की रैंक कितनी है? 46, 2021 वाले में है, ठीक है, 2021 में। टॉप कौन किया है लोकतंत्र में जो है? नॉर्वे। नॉर्वे क्या किया इसमें? टॉप किया है। और अफगान क्या है लोकतंत्र सूचकांक में भी अफगान क्या है? सबसे लास्ट, सबसे लास्ट, ठीक है। अफगान क्या है? सबसे लास्ट पोजीशन पे है, ठीक है। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो हमारा क्या कह रहा है? कौन सी बहु बहुपक्षी बहुपक्षी एजेंसी जो Gujarat international finance tech city GIFT में कार्यालय खोलने वाली पहली कंपनी बनेगी? तो वो हमारा कौन सा है? एनडीबी। एनडीबी को हम कहते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक, जो हमारे जो इसका जो वित्तीय समस्या को देखने के लिए एक बैंक बनाया गया था, ब्रिक्स। ब्रिक्स के वित्तीय समस्याओं को देखने के लिए एक बैंक का निर्माण किया गया था, इसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता है, ठीक है, इसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता है और इसे एनडीबी भी कहा जाता है। तो ब्रिक्स के बारे में जान लेते हैं। ब्रिक्स हमारा इसके अंतर्गत देश, ब्रिक्स के अंतर्गत तो ब से जो हो जाता है हमारा ब्राज़ील होता है, ठीक है। ब से क्या होता है? ब्राज़ील। आर से क्या होता है? रूस होता है। आई से क्या होता है? इंडिया होता है। सी से क्या होता है? चाइना होता है। और इससे क्या होता है? एस से साउथ अफ्रीका होता है, ठीक है। और इसका ब्रिक्स का निर्माण जो हमारा जो है इसकी स्थापना 2006 में हुई थी, लेकिन इसका पहला जो है फर्स्ट वाला जो है फर्स्ट अधिवेशन जो है रूस में हुआ 2009 में। फर्स्ट अधिवेशन रूस में 2009 में हुआ। तब ये ब्रिक था, बी आर आई, तब यह क्या था? बी आर आई सी था बस। और दो दस में जो है, 2010 में इसे दक्षिण अफ्रीका जब जुड़ जाता है तो इसका नाम क्या हो जाता है, बी आर आई सी एस हो जाता है, ब्रिक्स हो जाता है, ठीक है। टोटल इसमें मेंबर देश कितने हैं ब्रिक्स में जो है, तो टोटल मेंबर हैं जो है पाँच देश। ब्रिक्स की बात कर रहा हूँ, ब्रिक्स बैंक की नहीं मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अब आइए इसकी वित्तीय, अब एनडीबी के बारे में जान लेते हैं। एनडीबी नेशनल डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, शंघाई चीन में है, ठीक है। शंघाई चीन में क्या इसका है, मुख्यालय है। शंघाई चीन में इसका क्या है, मुख्यालय बनाया गया है, ठीक है। इसमें ब्रिक्स, ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, ब्रिक्स बैंक, क्योंकि ब्रिक्स से मिलके ही बना था तो इसलिए इसका नाम क्या कर दिया गया, ब्रिक्स बैंक कर दिया गया। इसका निर्माण जो है पंद्रह जुलाई को हो गया था। ब्रिक्स बैंक का निर्माण पंद्रह जुलाई पंद्रह जुलाई दो हज़ार चौदह को हो गया, लेकिन कार्य करना ये दो हज़ार पंद्रह से स्टार्ट किया। वर्क करना कब से स्टार्ट किया, दो हज़ार पंद्रह से, ठीक, दो हज़ार पंद्रह से। और गठ, इसके मतलब गठन की बात तो पंद्रह जुलाई दो हज़ार चौदह को, कार्य जो है दो हज़ार, इसके उपाध्यक्ष जो है, उपाध्यक्ष उपाध्यक्ष जो है, उपाध्यक्ष जो है वो कौन है, अनिल किशोर जी हैं। वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है, अनिल किशोर, अनिल किशोर है, ठीक है। अनिल किशोर क्या है, इसके उपाध्यक्ष हैं। और अध्यक्ष कौन है, मार्कोस, अध्यक्ष जो है वो मार्कोस प्राडो ट्राजो जी हैं। प्राडो ट्राजो जो कहाँ के हैं, ब्राज़ील के हैं। कहाँ के हैं, ब्राज़ील के हैं। यहाँ सब लिखा है, आप लोग देख लीजिएगा। मार्कोस प्राडो ट्राजो यहाँ के क्या हैं, अध्यक्ष हैं इसके एनडीबी के, ठीक। अभी हाल ही में पहले तो मतलब इसमें पांच देश जो थे हमारे, जो ब्राज़ील हो गया, रसिया हो गया, चीन हो गया, इंडिया हो गया, दक्षिण अफ्रीका को मिला के बना था। लेकिन हाल ही में तीन नए देश इसमें एनडीबी में जुड़े हैं, ब्रिक्स में नहीं जुड़े हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, ब्रिक्स में नहीं जुड़े हैं। वो हमारा कौन सा, उरुग्वे जुड़ा है, बांग्लादेश जुड़ा है और यूएई, तीन शामिल हुए। कुछ समय बाद फिर हमारा एक देश मिस्र भी जुड़ता है जो है। तो टोटल इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी हो गई, नौ। एनडीबी के सदस्य देखो, एनडीबी के सदस्य देशों की संख्या कितनी है, नौ है, ठीक है। लास्ट वाला कौन है, ये लोग जो है, जो चारों हैं, उरुग्वे, बांग्लादेश और यूएई, ये ब्रिक्स के जो है क्या है, ब्रिक्स जो संस्था है उसके जो है मेंबर नहीं है। ये एनडीबी के नेशनल डेवलपमेंट बैंक के क्या है, मेंबर हैं, ठीक है। इस बात को विशेष मैंने अगर जोर दी रहा, जोर दे रहा हूँ तो इसका कोई ना कोई रीजन है, इस बात को आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए, ब्रिक्स में दक्षिण अफ्रीका दो हज़ार दस में जुड़ा, ठीक है। अभी मैंने बताया था दक्षिण अफ्रीका दो हज़ार दस में जुड़ा। पहला शिखर सम्मेलन दो हज़ार नौ में रूस में हुआ, जो दो हज़ार बाईस का जो होगा, जो दो हज़ार बाईस का वो चीन में होगा, और दो हज़ार इक्कीस वाला कहाँ हुआ था, तो भारत में हुआ था। याद रखिएगा, दो हज़ार इक्कीस वाला कहाँ हुआ था, भारत में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number three. Question number three हमारा क्या कह रहा है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को हम क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ठीक है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में 28 फरवरी को मनाया जाता है। रमन इफेक्ट की क्या किए थे जो है? रमन इफेक्ट, रमन प्रभाव या रमन इफेक्ट की खोज किए थे कौन? हमारे कौन किया था? सीवी रमन जी। सीवी रमन जी ने क्या किया था? सीवी रमन, ठीक। इन्हें जो है भौतिकी का, भौतिकी के लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिला है 1930 में। 1930 में इन्हें नोबेल प्राइज़ और इन्हें प्रथम, प्रथम भारत रत्न जब दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में, उन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है सीवी रमन जी को। उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न प्राप्त भी कर चुके हैं, ठीक है। भारत रत्न जो है उन्नीस सौ चौवन में पहली बार दिया गया था तीन व्यक्तियों को, सी राजगोप सी राजगोपालाचारी जी को, सी वी रमन जी को, सी वी रमन जी को और हमारे जो उपराष्ट्रपति थे राधा कृष्णन जी को, ठीक है, राधा कृष्णन जी को, ठीक है, राधा कृष्णन जी को, ठीक। चलिए 28 फरवरी को हम विज्ञान दिवस मनाते हैं। रमन इफेक्ट की खोज हुई थी, इसलिए रमन इफेक्ट खोजा कौन था? तो सी वी रमन हमारे क्या फिजिक्स के जो है वैज्ञानिक थे। इन्हें जो है क्या मिला था? नोबेल प्राइज़ मिला था। कब मिला था? 1930 में मिला था, ठीक है। और जो है भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन में मिला था, ठीक। आइए कुछ रिलेटेड जो हमारे दिवस हैं उनको देख लेते हैं। जैसे हमारा राष्ट्रीय गणित दिवस, राष्ट्रीय गणित दिवस हम 22 दिसंबर को रामानुजम के जयंती के रूप में मनाते हैं, ठीक है। अभी हाल ही में जो हमारा गणित का जो है एबल पुरस्कार किसको दिया गया है? एबल, इसको गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, ठीक है। तो नीना गुप्ता को प्राप्त हुआ है, ठीक है, नीना गुप्ता जी प्राप्त की हैं, ठीक। और अगला क्या है हमारा राष्ट्रीय एकता दिवस। राष्ट्रीय एकता दिवस तीस अक्टूबर को जो हमारे एकीकरण के जिन्हें जनक माना जाता है उनकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तेईस जनवरी को हम क्या मनाते हैं? तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस, सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर हम क्या मनाते हैं? पराक्रम दिवस जो है, ठीक। किसान दिवस, किसान दिवस हम तेईस दिसंबर को मनाते हैं, किसान दिवस तेईस दिसंबर को। इस दिन हमारे पीएम जो थे कौन थे? चौधरी चरण सिंह की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ठीक। सद्भावना दिवस, सद्भावना दिवस जो हम बीस अगस्त को मनाते हैं। इस दिन सबसे कम उम्र के हमारे प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जी की क्या है जयंती हुए, ठीक है। बीस अगस्त को हम क्या सद्भावना। सुशासन दिवस जो हम पच्चीस दिसंबर को, इस दिन हमारे जो है कौन अटल बिहारी वाजपेयी जी जो प्रधानमंत्री थे उनके जयंती के रूप में जो हम क्या मनाते हैं सुशासन दिवस। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या कह रहा है? यूक्रेन संकट के बीच बहुराष्ट्रीय हवाई जहाज, बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है, बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास कोबरा वॉरियर्स, कोबरा वॉरियर्स रद्द कर दिया गया। कौन सा देश मेजबानी करेगा? तो इसकी मेजबानी करने वाला कौन सा देश था? यूके था, यूनाइटेड किंगडम था, ठीक है, यूके।
और ये जो पहली बार इसमें क्या करता, शामिल होता, इसमें जो है शामिल भारत भी, भारत पहली बार होता, ठीक है। पांच देशों का ये क्या था, अभ्यास था। लेकिन इसको क्या, उसको जो संकट है भारत और सॉरी भारत नहीं, यूक्रेन और रशिया के बीच में जो युद्ध छिड़ा हुआ है उसको देखते हुए इसको क्या किया, कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया। इसमें कौन कौन से देश थे, यूके था मतलब यूनाइटेड किंगडम था, स्वीडन था, स्वीडन था और कौन था, स्वीडन, सऊदी अरब और बुल्गारिया था, ठीक है। कौन कौन, Bharat, Sweden, Saudi Arabia, Bulgaria, पांच देश मिल करके अभ्यास करने वाले थे, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हमारा मालाबार युद्ध अभ्यास। मालाबार युद्ध अभ्यास जो है क्वाड, जो हमारे क्वाड समूह है, क्वाड समूह, क्वाड समूह जो चार देश हैं क्वाड समूह में कौन कौन है, जापान है, भारत है, भारत है, यूएसए है और कौन है, ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया। इन चार देशों को मिल करके क्या होता है, मालाबार युद्ध अभ्यास होता है। कौन सा संस्करण है, पच्चीसवां संस्करण था। 2021 में कौन सा संस्करण था ये, पच्चीसवां संस्करण था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा, हाल ही में किस मंत्रालय ने भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान, भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान शुरुआत की है? तो ये हमारा जो कौन सा मंत्रालय स्टार्ट किया था, हमारा शिक्षा मंत्रालय ने स्टार्ट किया। शिक्षा मंत्रालय के मंत्री कौन है, धर्मेंद्र प्रधान। इसके क्या है, मंत्री, अभी हाल ही में बनाए गए हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय के मंत्री। इसने क्या जारी किया है, भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान जारी किया है। जो हमारी वर्तमान, जो हमारी आठवीं अनुसूची है, आठवीं अनुसूची में कितनी कुल भाषाएं हैं टोटल, आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाएं हैं वर्तमान में, ठीक है। अब मूल संविधान में कितनी भाषा थी, मूल संविधान जब हमारा संविधान बन के निर्माण हुआ तो उस समय हमारे मूल संविधान में कुल चौदह भाषा थी। कितनी थी, चौदह भाषा थी। कितनी थी, चौदह भाषा। हमारा जो पंद्रहवीं भाषा जुड़ी जो है, पंद्रहवीं भाषा, वो हमारी भाषा थी सिंधी। कौन सी थी, सिंधी को जोड़ा गया। किस संविधान, इक्कीसवें संविधान संशोधन के तहत, इक्कीसवें संविधान संशोधन के तहत सिंधी जो है पंद्रहवीं भाषा जुड़ी, ठीक। और सोलहवीं कौन सी, सोलहवीं, सत्रहवीं और अठारहवीं जो हमारी भाषा थी उसमें थी नेपाली। कौन सी थी, नेपाली थी, मणिपुरी थी, मणिपुरी, ठीक, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। कौन सी थी, कोंकणी थी, ठीक है, कोंकणी। एक ही संविधान संशोधन के तहत, तो इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत इनको जोड़ा गया, ठीक है। इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत कौन कौन सी, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी। किसी चीज़ को आप बार बार लिखिए, लिखने जब भी आप लिखा करिए, जो ये नहीं बस मुंह से सुन लेते हैं, उस चीज़ को लिखा करिए, नोट कर किया करिए, आपको याद हो जाएगा। ये चीज़ें मैं लिखता हूँ जिससे मुझे ये सारी चीज़ें याद हो जाती हैं, ठीक है। आप लोग भी यही कोशिश करिए, पेन हमेशा आप लोगों की चलती रहे, लिखने से हर चीज़ें याद हो जाती हैं, ठीक है। उन्नीसवीं बीसवीं, इक्कीसवीं और बाईसवीं। चाहता तो मैं भी जो ऐसे लिखा हूँ, इसे गोला करके ऐसे ऐसे बता देता कि देखो यहाँ बोडो है, यहाँ संथाली है, यहाँ डोंगरी, लेकिन मैं लिख लिख के बताना चाहता हूँ आप लोगों को, ताकि आप इस पर भी फोकस करें, फिर आपको पीडीएफ दूँ तो पीडीएफ पढ़ लीजिए, ठीक है। और हमारी चार भाषाएँ जुड़ी थी, ठीक है। कौन कौन सी थी? तो इसमें संथाली थी, कौन सी थी? संथाली, बोडो, बोडो, डोंगरी, डोंगरी और मैथिली। अभी मैंने आरओ का एग्जाम दिया था तो उसमें पूछा था हमारी इन चारों को दे दिया था, मतलब जो चार भाषाएं, चार ऑप्शन थे, चारों ने इसमें पूछा था कौन सी भाषा हमारे जो है मतलब बानवे, इसको बानवे संविधान संशोधन के तहत नहीं जोड़ा गया था, ठीक है। तो इसमें आयोग की गलती थी जो है, इसमें चारों को दे दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवादित क्वेश्चन की श्रेणी में जो अनुच्छेद हमारा वन फोर थ्री है, आर्टिकल थ्री फोर थ्री, आर्टिकल हमारा थ्री फोर थ्री संघ की भाषा, संघ की भाषा के बारे में बताता है, ठीक है। और जो थ्री फोर थ्री है, ठीक है, और थ्री फोर फाइव जो हमारे जो है राज्य, हर राज्य की एक या एक से अधिक क्या होगी, ऑफिशियल लैंग्वेज होगी, ठीक है। और आर्टिकल हमारा जो है थ्री फोर एट जो है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की भाषा के बारे में जानकारी हमको मिलती है, ठीक है। यहाँ लिखा गया आप लोग देख सकते हैं, ठीक, ये है हमारा, ठीक है। तो आइए चलते हैं आगे। आगे हमारा क्या कह रहा है नेक्स्ट, भारत में कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं? शास्त्रीय भाषाएं हैं तो टोटल छः शास्त्रीय भाषाएं हैं भारत में। सबसे पुरानी कौन सी है? तो तमिल है। सबसे पुरानी कौन है? तमिल है। फिर उसके बाद संस्कृत हमारी सेकेंड नंबर की है, फिर कोंकणी है, फिर कौन सी है? कोंकणी है, ठीक है, कोंकणी है। फिर तेलुगु है, तेलुगु है, फिर मलयालम है, मलयालम है, ठीक है, मलयालम है। फिर कौन सी? उड़ीसी, उड़ी, उड़िया है, उड़िया है जो हमारी क्या है सबसे नवीनतम है। उड़िया क्या है सबसे नवीनतम, सबसे पुरानी कौन सी है? शास्त्रीय भाषा तमिल। संस्कृत भी इसमें, हिंदी हमारी शास्त्रीय भाषा में शामिल नहीं है, पूछता है। अंग्रेजी हमारी शास्त्रीय भाषा में शामिल नहीं है, ठीक है। तमिल है, कौन कौन सी? तमिल है, तेलुगु है, मलयालम है, कोंकणी है, संस्कृत है, और कौन सी है? उड़ीसी है, उड़िया है, उड़िया, ठीक है, सबसे नवी नवीनतम है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आइए। हेमानंद, हेमानंद विश्वाल, अभी ये इनके हाल ही में इनका निधन हो गया। ये किस राज्य के सीएम थे? तो ये उड़ीसा के पहले क्या है, दो बार सीएम रह चुके हैं। कितनी बार? दो बार सीएम रह चुके हैं हेमानंद विश्वाल जो, ठीक है। आइए उड़ीसा के बारे में जान लें। उड़ीसा के वर्तमान जो सीएम जो हैं कौन है? वो नवीन पटनायक जी हैं। कौन है? नवीन पटनायक। और यहाँ के गवर्नर वर्तमान में कौन है? तो गणेशी लाल जी यहाँ के क्या हैं वर्तमान, वर्तमान क्या है? गवर्नर हैं, ठीक है। यहाँ की विधानसभा की सीटें कितनी हैं? एक सौ सैंतालीस, एक सौ one four seven, one forty seven है। लोकसभा की सीटें कितनी हैं? तो ट्वेंटी वन है। तो राज्यसभा सीटें यहाँ कितना है? तो टेन है। हमारी राज्यसभा की सीटें कितनी हैं? टेन है, ठीक है। नवीन पटनायक यहाँ के सीएम, गवर्नर गणेशी लाल। विधानसभा की सीटें जो है वन फोर सेवन और लोकसभा की वन ट्वेंटी वन।
ठीक है, और राज्यसभा की टेन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या कह रहा है, भारत में किस दिन राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो सत्ताईस फरवरी को हम क्या मनाते हैं, राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस के रूप में। इसकी थीम क्या है हमारी? खाद्य भविष्यवाद। खाद्य भविष्यवाद हमारी क्या है इसकी थीम है। ठीक है, इक्कीस सॉरी इक्कीस नहीं सत्ताईस फरवरी, इस विशेष ध्यान दीजिएगा, इक्कीस नहीं सत्ताईस फरवरी को है, जिसको जिसका जो है ये जो है थीम क्या है, खाद्य भविष्यवाद। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है, छोटे छोटे इधर क्वेश्चन है। विश्व एनजीओ, एनजीओ, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, नॉन गवर्नमेंटल मतलब गैर सरकारी संस्थान। ठीक है, गैर सरकारी संस्थान। यह दिवस कब मनाया जाता है? तो सत्ताईस फरवरी को यह दिवस मनाया जाता है। ठीक है, सत्ताईस फरवरी को विश्व एनजीओ दिवस मनाया जाता है। ठीक है, विश्व एनजीओ दिवस। ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कर रहा है, किस भारतीय भारोत्तोलक ने सिंगापुर में weight lifting weight lifting international 2022 में पचपन के जी में मतलब five five fifty five K G में भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? ठीक है, कौन सा? Singapore, Singapore weight lifting international 2022 में 55 केजी में क्या है स्वर्ण पदक जीता, तो हमारी है मीराबाई चानू। अभी ये टोक्यो ओलंपिक जो 2020 में दो हज़ार बीस का था, 2021 में हुआ है, उसमें क्या जीता था? रजत रजत पदक जीती थी और पहला पदक जीतने वाली महिला थी, जो टोक्यो ओलंपिक का पहला पदक जीता था इन्होंने। कहाँ की हैं ये? मणिपुर की रहने वाली। कहाँ की हैं? मणिपुर से बिलोंग करती हैं। ठीक है, वेट लिफ्टर हैं एक। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा क्या कह रहा है, डिश टीवी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो ऋषभ पंत अभी हाल ही में जो हमारे क्रिकेटर हैं, ये किस खेल क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, क्रिकेट खेलते हैं और इनको क्या बनाया गया? डिश टीवी ने अपना क्या इसने बनाया? ब्रांड एम्बेसडर बनाया। Kisan mobile app, Kisan mobile app जो है लॉन्च किया है रुड़की, रुड़की जो उत्तराखंड की आईआईटी है, आईआईटी उत्तराखंड, आईआईटी रुड़की जो उत्तराखंड में पड़ती है, वो उत्तराखंड के किसानों के लिए जो है क्या बनाया? किसान मोबाइल ऐप, किसानों की मदद के लिए बनाया गया किसान मोबाइल ऐप आईआईटी रुड़की द्वारा उत्तराखंड में स्थित है। ठीक है, सेबी, सेबी के हाल ही में पहली महिला अध्यक्ष बनी है, उनका नाम क्या है? माधवी पुरी बुच जी। माधवी पुरी बुच जी क्या बनी है? माधवी पुरी बुच जी इसकी क्या बनी है? पहली महिला अध्यक्ष बनी है सेबी। इसका full form security exchange board of India, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? फुल फॉर्म पूछता है security exchange board of India, security exchange board of security and exchange board of India कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर मुंबई। पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? माधवी पुरी जी। ठीक, तो हमारे करंट के जो है क्वेश्चन यहीं पे फिनिश होते हैं। आज हम क्या देखेंगे? परियोजना, जो हमारी नदियों पे परियोजनाएं स्थित हैं उनके बारे में जानकारी लेते हैं। अगर आप लोगों को मैं अच्छ-, अच्छी अच्छी चीज़ें ला करके खोज के देता हूँ अपनी नोट्स, ये सारी चीज़ें मेरी नोट्स की हैं, ठीक है, इस पर आप लोग विशेष ध्यान दीजिए।
ठीक, आज परियोजना, कुछ परियोजनाओं के बारे में आज करेंगे, कुछ कल करेंगे, ठीक है। दो दिन हम परियोजना चलाएंगे, एक दिन में नहीं फिनिश होगी, ठीक है। भाखड़ा नागल परियोजना, ठीक है, भाखड़ा नागल परियोजना हमारी किस नदी पे स्थित है? तो ये हमारी जो सतलुज नदी, सतलुज नदी कहाँ? पंजाब में फ्लो करती है, ठीक है, पंजाब में। सिपकिला या लिपुलेख किस दर्रे से इंटर करती है? तो सिपकिला दर्रे से क्या करती है? इंटर करती है। इसे लाभान-, लाभान्वित होने वाले राज्य कौन है? तो हिमाचल प्रदेश है, हरियाणा है, पंजाब है, राजस्थान। इस परियोजना से कितने राज्य लाभान्वित होते हैं? हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इंदिरा गांधी परियोजना, ये भी सतलुज और ब्यास दोनों नदियों पे है। इंदिरा गांधी परियोजना यहीं से हमारी, इसे बैराज, गांधी बैराज भी कहते हैं, जो यहीं से हमारी गांधी नहर, जो इंदिरा गांधी नहर जो भारत की सबसे बड़ी नहर है, निकाली गई है, ठीक है। इसी के संगम से, इन्हीं दोनों सतलुज और ब्यास के संगम से इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है, ठीक। पोंग परियोजना, पोंग परियोजना ये जो है ब्यास नदी जो हिमाचल प्रदेश को क्या करता है? लाभान्वित करता है, ठीक है। चमेरा परियोजना, चमेरा परियोजना हमारी रावी नदी हिमाचल प्रदेश को क्या करती है? लाभान्वित करती है। चमेरा थीन, चमेरा और थीन दोनों किस पे हैं? ये दोनों हमारी रावी नदी पे हैं। किस पे हैं? रावी नदी पे, ठीक है। इसमें जो है, जो चमेरा वो सिर्फ हिमाचल प्रदेश को लाभान्वित करती है, लेकिन जो थीन है जो है पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर तीनों को क्या करती है? लाभान्वित करती है, ठीक है। नाथपा झाकरी परियोजना ये भी क्या हमारी है? सतलुज नदी पे, ठीक है, सतलुज नदी पे है और हिमाचल प्रदेश को क्या करती है? लाभान्वित करती है, ठीक है। सलाल परियोजना, बगलिहार, दुलहस्ती तीनों हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ चुका है परीक्षाओं में। सलाल, बगलिहार, दुलहस्ती चिनाब नदी पे है, ठीक है, चिनाब नदी पे जो जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में स्थित है। तुलबुल परियोजना उरी, तुलबुल और उरी जो हमारी कहाँ है? झेलम। तुलबुल और उरी परियोजना कौन सी? तुलबुल और उरी परियोजना कौन कौन सी? तुलबुल और उरी परियोजना हमारी जो है कहाँ कहाँ किस नदी पे है? तो ये हमारी झेलम नदी पे है। किस पे है? झेलम नदी पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला हमारा टिहरी परियोजना, टिहरी जो भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है उत्तराखंड में। भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर उत्तराखंड में स्थित है। रामगंगा परियोजना, रामगंगा परियोजना जो रामगंगा नदी उत्तराखंड में, रामगंगा नदी उत्तराखंड में। टनकपुर परियोजना काली नदी उत्तराखंड और नेपाल की बॉर्डर पे है, उत्तराखंड और नेपाल के बॉर्डर पे स्थित है, ठीक है। गंडक परियोजना जो हमारी है गंडक नदी यूपी और बिहार में, गंडक परियोजना गंडक नदी, गंडक नदी और यूपी और बिहार को क्या करती है?
में स्थित है, ठीक है। कोसी कोसी परियोजना कोसी नदी पर बिहार और नेपाल, बिहार और नेपाल को इससे क्या होता है, लाभ होता है, ठीक है। रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर यूपी में, रिहंद परियोजना रिहंद नदी यूपी में, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सोन, सोन नदी, सोन नदी क्या करती है, उत्तर दिशा में बहती है। एक ऐसी नदी है जो गंगा की सहायक नदी है और ये उत्तर दिशा में क्या करती है, फ्लो करती है, ठीक है। और सहायक नदी, इसकी जो सहायक नदी है सोन नदी की जो है वो कोयल है और रिहंद जो है क्या है, रिहंद और कोयल इसकी क्या है, सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। अब चलिए अगला, अगला क्वेश्चन हमारा है बाण सागर परियोजना और उससे लाभान्वित होने वाले राज्य। बाण सागर परियोजना सोन नदी पे है, यूपी एमपी बिहार क्या होते हैं, लाभान्वित होते हैं। बाण सागर परियोजना सोन नदी यूपी एमपी बिहार क्या होते हैं, लाभान्वित होते हैं। माता टीला परियोजना जो बेतवा नदी पर स्थित है, माता टीला परियोजना क्या हमारी है, बेतवा नदी पर स्थित है। इससे लाभान्वित होने वाले राज्य एमपी और यूपी हैं, ठीक है। चंबल परियोजना, चंबल परियोजना चंबल नदी पे है, चंबल परियोजना चंबल एमपी और राजस्थान इससे क्या होते हैं, लाभान्वित होते हैं। दामोदर घाटी परियोजना दामोदर नदी पे है, झारखंड और वेस्ट बंगाल इससे क्या होते हैं, लाभान्वित होते हैं, ठीक है। मयूराक्षी परियोजना, मयूराक्षी परियोजना जो है मयूराक्षी नदी पे है, झारखंड और वेस्ट बंगाल इससे क्या होते हैं, लाभान्वित होते हैं। फरक्खा परियोजना, फरक्खा परियोजना गंगा नदी वेस्ट बंगाल, गंगा नदी वेस्ट बंगाल में है, गंगा नदी फरक्खा परियोजना गंगा नदी पर वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल इससे क्या होता है, लाभान्वित होता है, ठीक है। आइए गांधी सागर परियोजना, जवाहर सागर परियोजना, ये दोनों जो हमारी चंबल नदी, चंबल नदी और किसको लाभान्वित करती हैं, ये दोनों हिमाचल प्रदेश को, सॉरी हिमाचल कह रहे हैं, मध्य प्रदेश को क्या करते हैं, लाभान्वित करते हैं, ठीक है। कोलदाम परियोजना सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश में, मंडी परियोजना ब्यास नदी पे हिमाचल प्रदेश को, ठीक है। कोलदाम परियोजना सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश, मंडी परियोजना ब्यास नदी हिमाचल प्रदेश। दो बार इस वीडियो को देखेंगे सारी परियोजनाएं आपको याद हो जाएंगी। अभी हमारा एक दो पेज और है जो इस परियोजना पे जो है पूरी परियोजना आपको यहीं पे फिनिश करवा दूंगा, ठीक है। चलिए कामेंग जल विद्युत परियोजना, तो कामेंग नदी अरुणाचल प्रदेश में, कहाँ पे, कामेंग नदी अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तिपाई, तिपाई मुख्य जल विद्युत परियोजना, तिपाई मुख्य मुख्य जल विद्युत परियोजना जो बराक तुईबाई नदी और ये मणिपुर में है, ठीक है। तिपाई मुख्य जल विद्युत परियोजना जो है हमारी बराक, बराक नदी कहाँ, मणिपुर में फ्लो करती है और तुईवई नदी पे, ठीक है। तिलैया परियोजना बराकर, बराकर नदी जो झारखंड में, बराकर नदी ये भी याद हो जाएगा हमारा, कौन सी नदी कहाँ पे, बराकर नदी झारखंड में। ऐसी ऐसी नदियों का नाम जो आप लोग नहीं सुने होंगे।
चलिए, महाराष्ट्र में स्थित कुछ पहाड़ियाँ, तो वो अजंता हैं। क्वेश्चन है, शॉर्ट में लिख लीजिए, अजंता, अजंता, बालाघाट, बालाघाट, सतमाला, सत, सतमाला, गाविलगढ़, गाविलगढ़, और कौन सी है? हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र की पहाड़ी, ठीक है। कौन सी है? अजंता, ए से Ajanta, A B Balagarh, Satmala, G H, ठीक है, A B S G H, इसे शॉर्ट फॉर्म में याद कर सकते हैं। मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अमरकंटक है, ठीक है। मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी नोकरेक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मेघालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी नोकरेक है। बुग्याल घास के मैदान उत्तराखंड में। पयार, पयार घास के मैदान कहाँ है? तो हमारे हिमाचल प्रदेश में। बुग्याल याद रखिएगा, बुग्याल एक घास का मैदान है, ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में हमारे हैं, ठीक है। और पयार घास के मैदान जो हमारे हिमाचल प्रदेश में। कई बार टेट वाले में एक क्वेश्चन पूछ चुका है, टेट SUPERTET में भी पूछा है, सुपर, SUPERTET में भी, ठीक है। SUPERTET में बुग्याल और पयार पूछ चुका है। गुलमर्ग, सोनमर्ग, तानमर्ग घास के मैदान कहाँ है? ये सब हमारे जम्मू कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। भारत का अक्षांशीय विस्तार देख लेते हैं। अक्षांशीय विस्तार जो है यहाँ हमारा कितने से है, जो हमारा स्थलीय है जो है वो कहाँ से है? आठ, आठ अंश चार मिनट से, ठीक है, सॉरी आठ अंश नहीं, हम्म, आठ अंश चार मिनट से है। और जो जलीय है जो हमारा छः अंश चार मिनट से स्टार्ट होता है, ऊपर जो हमारा सैंतीस अंश, सैंतीस अंश छः मिनट तक है, ठीक है। उत्तरी अक्षांश, दोनों उत्तरी उत्तरी अक्षांश रहेंगे, ठीक है। और भारत का क्षेत्रफल किस, कितना है? बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, ठीक। तो आज के लिए मेरे ख्याल से इतना काफ़ी है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, शेयर करें, शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें, ठीक है। और आज से हम लेखपाल के लिए जो है प्रैक्टिस सेट, लेखपाल मैथ का जो है, मैथ, मैथ का प्रैक्टिस सेट हम स्टार्ट करेंगे। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो ये सीरीज हम मैथ की चलाएंगे, अगर नहीं सपोर्ट करेंगे तो बंद कर देंगे, ठीक है। क्या कर देंगे, बंद कर देंगे, बस अपना ये जी एस जी एस चलेगा, ठीक है। क्योंकि मैथ वाले में काफ़ी समय लगता है और आप लोग इंटरेस्ट उसमें नहीं दिखाना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें पंद्रह क्वेश्चन करने में आपको कम से कम जो है वन आवर भी लग सकता है, ठीक, उसको पूरा समझाना, डिटेल से बताना, ठीक है। तो आज मैं पहली क्लास डालूंगा, उसमें दस या पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे जो प्रैक्टिस सेट के, ठीक, वो तीन बजे तीन पी एम पे आपको मिल जाएगी, ठीक। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मैथ वाली क्लास को सपोर्ट कीजिएगा। आज के लिए जय हिंद, जय भारत।